तमाम गुरुजनों को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देखना शुरू कर चुके हैं बिहार समाचार, जहां बातें करते हैं बिहार की, खबरें होती है बिहार की। बिहार की खबरों के साथ साथ देश दुनिया में क्या कुछ चल रहा है, तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं अपडेट। बिहार में शिक्षा रोजगार का क्या है हाल और गांव की सरकार को लेकर क्या कर रही है बिहार सरकार, तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं रूबरू। बिहार की पहली और बड़ी खबर बता दें कि आज शिक्षक दिवस के अवसर पर बिहार के नियोजित शिक्षकों ने कई विद्यालयों से प्राप्त सूचना के अनुसार काली पट्टी लगाकर शिक्षक विद्यालय में उपस्थित रहे। उनका कहना था कि शिक्षकों के मान सम्मान के साथ खिलवाड़ हो रही है और राजकर्मी का दर्जा नहीं मिल पाया है। इधर बिहार शिक्षा विभाग इन दिनों चर्चा में है और जब से चर्चा में है तब से कह सकते हैं कि जब से के के पाठक अपर मुख्य सचिव के रूप में पदभार संभाला है, जहां शिक्षकों के बीच चर्चा है, तो वहीं हम आपको बता दें कि आज पटना कृष्ण मेमोरियल हॉल में शिक्षकों को सम्मानित करने के लिए कार्यक्रम रखा गया था, जिसमें शिक्षा मंत्री के बगल में अपर मुख्य सचिव को सीट रखा गया था, नेम प्लेट भी लगाया गया था। शिक्षा मंत्री तो पहुंच गए, लेकिन अपर मुख्य सचिव गायब रहे। उसके बाद आयोजनकर्ता ने उनका नेम प्लेट भी वहां से हटा दिया। बिल्कुल यह और वहां पर शिक्षा मंत्री ने कई उन्हें यह बातें भी अपर मुख्य सचिव को अप्रत्यक्ष रूप में कही, यानी कि शिक्षकों के लिए भी कई बातें रखी गई है। और इधर हम आपको बता दें कि बिहार के नियोजित शिक्षक अपनी मांगों को लेकर लगातार बैठक कर रहे हैं। जैसा कि जानकारी मिली है कि 16 शिक्षक संगठन आपस में बैठक कर रणनीति तैयार करने लगे हैं, तो वही कई अन्य संगठन भी अब रणनीति तैयार करने में जुटने की प्लानिंग कर रहे हैं। इधर बता दें कि अस्पताल व ब्लड बैंकों को पूरी तैयारी रखने को निर्देश दिया गया है। डेंगू का डंक है, मुख्यमंत्री ने दो टूक कहा, पीड़ितों के इलाज में कोताही नहीं होनी चाहिए। इक्यावन इक्यानवे डेंगू के मरीज पटना में, जबकि भागलपुर में सबसे अधिक एक सौ पाँच अभी बताई जा रही है। मुख्यमंत्री ने डेंगू रोधी दवा का नियमित रूप से छिड़काव कराने को कहा है। लोगों को जागरूक करने के लिए व्यापक प्रचार प्रसार को भी निर्देश दिया है। सीएम ने बीमारी की रोकथाम की भी जानकारी ली। इधर हम आपको बता दें कि बिहार को दूसरे दिन भी कम मिली बिजली, बिजली जिलों में कटौती फिलहाल जारी है। केंद्रीय सेक्ट, सेक्टर से 1200 मेगावाट कम मिली है बिजली, एक दो यूनिट हुई चालू, आज कल में बाकी की आपूर्ति भी पूरी होगी। इधर उपलब्धि है भारत के लिए कि चंद्रयान तीन का लक्ष्य समय से पहले पूरा हो गया है। 40 सेंटीमीटर ऊपर उठने के बाद दोबारा लैंडिंग कराई गई। 22 सितंबर को विक्रम के दोबारा सक्रिय होने की उम्मीद बताई जा रही है। दोबारा जगने की उम्मीद बताई गई है। मिशन से हासिल हुए हैं कई लक्ष्य। हम आपको बताते चले कि क्या क्या इससे लक्ष्य हासिल किए गए हैं, यानी कि रसायनों का पता चला है, गतिविधियों का पता चली है और चांद पर खूब तस्वीरें भी खींची गई है। और आपको बता दें अगली बड़ी खबर कि दिल्ली आ रहे एयर इंडिया विमान की आपात लैंडिंग कराई गई बीते दिन। और राहत की बात है कि राज्य सरकार के यानी बिहार सरकार के सरकारी विद्यालयों में छुट्टी कटौती का आदेश जो है वापस ले लिया गया है। इस संदर्भ में आपको बता दें कि शिक्षक संगठन और शिक्षकों को शिक्षकों में इसको लेकर विरोध था। प्रमुख सचिव के के पाठक के द्वारा कई छुट्टियों को रद्द कर दिया गया था और शिक्षकों को रक्षाबंधन के दिन भी विद्यालय में ड्यूटी बजानी पड़ी थी। हालांकि उस दिन बच्चे स्कूल नहीं पहुंच पाए थे, लेकिन राहत की बात है कि सरकारी विद्यालय में जो छुट्टी कटौती की गई थी उस आदेश को वापस ले लिया गया है। शिक्षा विभाग ने सरकारी विद्यालयों के लिए हाल में की गई छुट्टी कटौती के आदेश को वापस ले लिया है। छुट्टी कटौती के आदेश को सोमवार को तत्काल प्रभाव से निरस्त कर दिया गया है। पहले से लेकर पहली से लेकर बारहवीं तक की छुट्टी की पुरानी व्यवस्था बहाल की गई है। इधर हम आपको बता दें कि आम्रपाली के पूर्व सीएमडी अनिल शर्मा को जमानत और हेमंत समेत 20 के खिलाफ ऑनलाइन शिकायत की गई है। जी ट्वेंटी सम्मेलन में हिस्सा नहीं लेंगे जी शी जिनपिंग। और इधर अचानक हृदयाघात और कोविड टीके में टीके में संबंध नहीं है। और रक्षाबंधन के दिन 75% स्कूल में आधे से कम बच्चे आए हैं, यह रिपोर्ट बता रहा है। चौबीस चौबीस प्रतिशत स्कूलों में आधे से अधिक आए और 31 अगस्त को तैंतीस हज़ार चार सौ आठ स्कूलों में पदाधिकारी और कर्मी को पहुंचने की जानकारी दी गई है। इधर हम बताते चले कि रक्षाबंधन के दिन ड्यूटी बजाने पर शिक्षक संगठन और शिक्षक काफ़ी नाराज़ थे और इसकी जो आदेश था छुट्टियों का, छुट्टी कटौती करने का, उसको वापस ले लिया गया है। इधर हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने कई विभागों से सुनी संबंधों से विभागों से संबंधित सुनी शिकायतें और मतदाता सूची में संशोधन व ईवीएम जांच एक साथ अब होगी। मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन 17 अक्टूबर को होगा। वहीं जमीन विवाद के मामले में तत्काल कार्रवाई करे, सीएम का आदेश है। और पटना डीएम को देखने पारस हॉस्पिटल पहुंचे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। तो वहीं विधानसभा अध्यक्ष ने शिक्षक दिवस को शिक्षकों को दी है बधाई। वहीं नितिन बने रालोजद के प्रदेश प्रवक्ता, तो रालोजद के प्रदेश उपाध्यक्ष बने मिंटू।
भाजपा बाबा साहब का अपमान करती रही है, यह कहना है जदयू के प्रदेश प्रवक्ता अजय चौधरी और हिमराज राम ने इंडिया पर उगलने वाली बातों को नसीहत दी है। वहीं आईटीआई में आधुनिक विषयों की पढ़ाई आज से, तो वहीं डॉक्टर मृणाल मेडिकल बोर्ड के अध्यक्ष बने। नोट नेता वोट बैंक की राजनीति से बाज आए, आरएनसी का कहना है। तो वहीं सनातन धर्म मिटाने वाले खुद ही मिट जाएंगे, मोदी का कहना है। यानी कि भाजपा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि 800 साल में जिस सनातन धर्म को मुगल शासक तलवार के जोर से और अंग्रेज तोप के तालीम की दोहरी ताकत से नहीं मिटा सके, तो उसे मिटाने में भ्रष्ट और वंशवादी दलों का गठबंधन कभी सफल नहीं होगा। तो वहीं साइबर फ्रॉड में फंसी राशि लौटेगी, तो वहीं सभी स्वास्थ्य संस्थानों में दीदी की रसोई चलेगी। उनहत्तर स्वास्थ्य संस्थानों में अब तक दीदी की रसोई शुरू की गई है। बिहार में सदर अस्पतालों में कीमोथेरेपी जल्द शुरू की जाएगी। तो वहीं हम आपको बताते चलें कुछ और खेल खिलाड़ी से भी और चलते चलते कुछ अन्य बातें भी कि जलवायु परिवर्तन से सांस के रोगियों के सबसे ज़्यादा खतरा बढ़ती जा रही है। इधर बता दें, सनातन पर टिप्पणी को लेकर कांग्रेस मौन क्यों, राजनाथ सिंह का बयान आया है। तो वहीं देश में छब्बीस दशमलव पाँच दो करोड़ बच्चों का भविष्य संवार रहे हैं पंचानवे लाख शिक्षक। महामारी से निपटने के लिए वैश्विक तंत्र को मंजूरी संभव, तो वहीं देश की सांप्रदायिकता स्वीकार करते हुए हलफनामा दे लोन और ईडी की छापेमारी में नकदी सोना जब्त किया गया है। तो सितंबर से महंगाई नरम पड़ने की संभावना। आईपीएल को दी दो बड़ी टीमें बाजार में उतरने को तैयार है। तो वहीं नेपाल को ऑल आउट करने में छूटे पसीने, टीम इंडिया के खिलाफ पहली बार खेली खे, खेली रहे नेपाल के लड़ाकों ने 230 से रन बना बनाए और जडेजा सिराज ने झटके से तीन तीन विकेट लिए हैं। वहीं प्रणय और लक्ष्य पर चुनौती का भार, महिला एकल में कोई भारतीय नहीं है। इधर आपको बताते चले कि सेमीफाइनल में पहुंचे पहुंचे पुरुषों का पदक अब तय है। तो यह थी आज के खास प्रमुख खबरें जो आपके लिए काम की खबरें हो सकती है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। कैमरे के पीछे है मिस्टर साहिल। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।